तारीख को तो यहाँ तूफान आने वाला है, एकदम बड़का तूफान आएगा, आप देख लीजिएगा।
तूफान आने वाला है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। इनका कहना है 24 तारीख को नवादा जिला में एक तूफान आने वाला है, उस तूफान का नाम है Tejashwi yadav.
इसका चुनाव होने के बाद भारतीय जनता पार्टी इनको पुनः मक्खी की तरह निकाल करके फेंक देगी।
24 तारीख सर अभी हम
24 तारीख को लेकर के जिले में आदरणीय नेता tejashwi yadav जी के सम्मान में लाखों की भीड़ में लोग आएंगे और व्यापक प्रचार प्रसार चल रहा है।
जी।
सभी जगह गाड़ियां जा रही है, बहुत सारे लोग स्वयं चलकर आ रहे हैं। इतनी उत्साह लोगों में है। हम लोगों ने आईटीआई मैदान में प्रोग्राम रखा है, वहाँ एक भव्य स्टेज के साथ साथ पंडाल का निर्माण कराया जा रहा है। वहाँ वीआईपी लोगों को बैठने के लिए भी जगह है। आप जैसे मीडिया कर्मी भाइयों लोगों के लिए भी स्पेशल जगह हम लोगों ने बनाया है। महिलाएं लोगों का भी ख्याल रखा है। और जो भी हमारे नेता का सम्मान में जो यहाँ व्यवस्था होना चाहिए, नवादा जिला पूरी तरह से मुकम्मल व्यवस्था में जुटा हुआ है। और 24 तारीख का हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। दिन रात हमारे सारे कार्यकर्ता आदरणीय नेता विनोद यादव जी बैठे हुए हैं, श्रवण कुशवाहा जी हैं, गौतम चंद्रवंशी जी हैं, एकलव्य जी हैं, प्रिंस तमन्ना जी हैं, बहुत सारे लोग हम लोग यहाँ बैठ करके मंत्रणा कर रहे हैं। और आदरणीय गोविंदपुर के विधायक कामरान जी भी 2-4 मिनट में आ ही चले।
सर, ये जन
और धारदार हम लोग कैसे कार्यक्रम को बनाएं, इसी पे हम लोग बैठ करके समीक्षा कर रहे हैं।
जी सर ये जन विश्वास कार्यक्रम है सर, इसका मतलब क्या है? अगर पब्लिक देखना चाह रही है कि लगातार ये हर जगह भी माननीय tejashwi yadav जी कर रहे हैं, तो इसका अर्थ क्या होता है, थोड़ा हमारे दर्शकों को समझाइएगा।
जन विश्वास का मतलब आप ये नहीं समझे, 17 साल बनाम 17 महीना का नाम सुने हैं?
जी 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 बिल्कुल
हैं? जो काम नीतीश सरकार ने 17 साल में नहीं किया, उस काम को माननीय नेता tejashwi प्रसाद यादव जी ने उनके साथ गठबंधन बना करके 17 महीने में किया।
जी,
इन्होंने लगभग 5 लाख बेरोजगार लोगों को, विद्यार्थियों को नौकरी दिया, जो किसी भी राज्य में उतना कम समय के लिए एक उदाहरण है। दूसरी बात यह है कि Nitish.Kumar जी भारतीय जनता पार्टी के डर से जाकर के गठबंधन में, एनडी, एनडीए के गठबंधन में जुट गए कि अब हम लोग जो है छापा मराने के नज़र में आ गए हैं। और नीतीश जी और उनके सहयोगी दलों के सहयोगियों के साथ घर में भी छापा मारने की तैयारी चल रही थी, उसके डर से वो तुरंत रातें रात चोर दरवाजा से पलटी हो गए, बिना कोई कहे सुने।
जी दो दिन पहले लगा कि इस बार Nitish.Kumar बता रहे थे कि हम तेजस्वी जी के साथ में प्रधानमंत्री का सीट का दावेदारी कर रहे थे, लेकिन दो दिन बाद पता चला कि इनका तो कुछ और मकसद था।
उनकी औकात क्या है प्रधानमंत्री बनने की?
पैंतालीस सीट किसी तरह से इधर उधर करके लाए हैं, प्रधानमंत्री बन जाएंगे।
जी।
अरे ये तो तेजस्वी जी का शुक्रगुजार है आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव जी का कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी इनको मक्खी की तरह निकाल के फेंक दिया था, इन्होंने सम्मान के साथ कहा कि नीतीश भाई आप ही मुख्यमंत्री रहो और हम विकास करते हैं। और इनके मुख्यमंत्री के कार्यकाल में इन्होंने पाँच लाख नौकरियां दिया है, आशा का मानदेय बढ़ाया है, मुखिया जी लोगों का मानदेय बढ़ाया है, आंगनबाड़ी सेविकाएं को बढ़ाया है, जो शिक्षक नियोजित थे उनको इन्होंने परमानेंट किया है। Nitish.Kumar तो सोचे कि इस तरह से अगर ये लड़का करते चले गए तो कल हमारा ही पत्ता साफ हो जाएगा, इसलिए हाल ही हाल ही इन्होंने भारतीय जनता पार्टी में जाके पाला बदल लिया।
अपना पार्टी चेंज कर लिए। मतलब जो Nitish.Kumar सत्रह साल में नहीं कर पाए वो tejashwiyadav सत्रह महीनों में कर दिखाए, इसका कारण
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आज आप देखे होंगे दो तीन जगह प्रोग्राम हुआ है, चल रहा है ना।
जी। जी, लगातार उनका वीडियो आ रही है। जी जी।
मोदी जी भी bihar में आएंगे, उस भीड़ से भीड़ का तुलना करके हम मीडिया वाले बंधुओं से कहते हैं कि इसको खूब चलाएंगे, एहसास हो जाएगा मोदी जी को।
जी।
उन्होंने तो सदन में ही कहा है कि हमारे चाचा जो हैं देश में मोदी जी को रोकने चले थे, लेकिन अब वो बीड़ा जो है bihar में आपका भतीजा उठाया है और bihar में मोदी जी को रोक के देखेगा, बोहनी नहीं होगा bihar में भारतीय जनता पार्टी को।
जी। सर, Nitish.Kumar का कुछ दिन पहले बयान आया था, अभी जस्ट कुछ दिन पहले, कि आरजेडी पार्टी हमारे भरोसे ये था, नहीं तो इसका विलय हो गया था।
बढ़िया बढ़िया लालू जी के यहाँ जा कर के जो है ना राजनीति सीखे हैं और उसमें नीतीश जी भी हैं।
जी।
अभी सबसे बड़ी पार्टी bihar का है राष्ट्रीय जनता दल, और इनको क्या है, ये तो नौ बार मुख्यमंत्री शपथ लेने का जो है रिकॉर्ड अपना हासिल करवाए हैं।
जी बिल्कुल।
अब आप ही लोग बताइए कि नौ बारी कैसे बने और इधर तीन साल में तीन बारी शपथ ग्रहण कैसे लिए।
तीन बार।
आप समझिए, ऐसा मुख्यमंत्री को नैतिकता के आधार पे जो है इस्तीफा दे देना चाहिए था। और वैसे भी इनका कहानी खत्म है। चौबीस का चुनाव होने के बाद भारतीय जनता पार्टी इनको पुनः मक्खी की तरह निकाल करके फेंक देगी।
सर।